Hello everyone, welcome back to your own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपकी worksheet number seven subject maths class tenth हमारी डेट नाइनटीन ऑफ जुलाई के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की वर्कशीट में हम पढ़ेंगे कंस्ट्रक्शन ऑफ डिफरेंट एंगल्स, अलग अलग जो एंगल्स हैं उनको कैसे बनाते हैं, स्टेप बाय स्टेप करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है construction of 60 degree angle. 60 degree का एंगल कैसे बनाएंगे? फर्स्ट स्टेप क्या है, draw a line M and mark a point C on it. हमने एक लाइन ड्रॉ कर ली एम और इस पर एक पॉइंट कहीं पर भी ले लिया हमने सी। दूसरा step, take C as the centre. आपको क्या करना है, इस सी को सेंटर मान के draw an arc of any radius to cut the line at point D. कोई भी प्रकार कितना सा भी खोलो और यहाँ पे क्या करो, एक आर्क खींच दो, ठीक है, और जो इस लाइन को काटती हो कहाँ पर, डी पर, ठीक है। Take D as the centre. अब डी को centre low, draw an arc of the same radius. जितना पहले इतना खुला हुआ था ना उतना ही अभी खोल के रखना है, सेम रेडियस की आर्क आपको लगानी है, ठीक है। किस तरीके से, यहाँ पे जैसे ये लगाई हुई है, ठीक है, यहाँ पे लगानी है ई पॉइंट पे। उसके बाद क्या कर देना है, इस पॉइंट को इससे मिला देना है ना, जैसे यहाँ पे मिलाया हुआ है। ये जो पॉइंट मिल जाता है ये कौन सा एंगल बनेगा, ये 60 डिग्री का एंगल बनेगा। क्लियर हो गया 60 डिग्री का क्वेश्चन ये। अब देखो आगे, construction of 120 degree, 120 degree का एंगल बनाने के लिए draw a line M and mark a point C on it. अब के बारे में क्या करना है, वही लाइन बनानी है, सी पॉइंट कहीं पर भी ले लेना है, कंपास रखना है पॉइंट सी पे और ड्रॉ करनी है एक आर्क, ठीक है। पहले डी पर करेंगे, जो इसको डी पे कट करेगी, फिर डी पे हम प्रकार रखेंगे, जितना पहले खुला हुआ है उतना ही खोलते हुए यहाँ एक आर्क लगाएंगे, ठीक है। डी को सेंटर मानते हुए एक आर्क लगाएंगे जो ई पॉइंट पे लगेगी। फिर अगेन ई को सेंटर मानते हुए मैं फिर से एक आर्क लगाऊंगी, कहाँ पर, एफ पॉइंट पे, ठीक है। एफ पॉइंट पे एक आर्क लगा दी मैंने। तो जो ये एफ पॉइंट है ना, इस पॉइंट को जब मैं एफ से मिलाऊंगी, जैसे इसमें मिलाया हुआ है, तो ये जो एंगल बनेगा वो बनेगा एंगल 120 डिग्री का, ठीक है। ये कौन सा एंगल बनेगा, 120 डिग्री का। आगे देखो, construction of 30 degree angle, 30 degree का एंगल, 30 डिग्री का एंगल बनाना है तो वो क्या होता है, 30 डिग्री, 60 डिग्री का आधा होगा, 60 डिग्री का हाफ होगा ना। तो क्या करेंगे, taking A and B as centre respectively. क्या करेंगे, 60 डिग्री का तो आपको बनाना आता है, मैंने एक लाइन खींची, सेंटर बनाया, एक आर्क खींची, यहाँ से जब मैंने एक आर्क लगाई तो ये मेरा हो गया 60 डिग्री का। इतना तो आपको आता है। इतना आने के बाद क्या करना है, इनको, इनकी जो बीचों बीच से, मतलब इसके और इसके बीच का जो हाफ होगा, ये पूरा 60, इसका हाफ क्या होगा, 30 डिग्री। तो हम क्या करेंगे, ए और बी को सेंटर मान लेंगे और आर्क बनाएंगे जो एक दूसरे को काटते हैं। एक आर्क ए से लगाएंगे, एक आर्क बी से लगाएंगे। काटने के बाद जो इसको बीच से हम जब मिलाएंगे तो ये 30 और 30 डिग्री का एंगल हमारा बनेगा, ठीक है। ये हो गया 30 डिग्री का एंगल, क्लियर। उसके बाद है डी आपका construction of 90 degree angle. 90 degree का एंगल बनाना है तो it can be made by two methods, दो तरीके से ये बन सकता है। कैसे, पहला मेथड है draw a perpendicular bisector of 180 degree. क्या करो, 180 डिग्री का आधा, ठीक है, जैसे ये क्या है आपका मेथड वन, एक लाइन खींची, ये पूरा 180 डिग्री का ही तो एंगल है, तो इसका आधा, इसका आधा मतलब प्रकार खोलो, यहाँ किसी पॉइंट से यहाँ पे आर्क लगाओ, किसी किसी भी पॉइंट से लो, यहाँ मैंने प्रकार रखा और यहाँ से आर्क लगाई, फिर मैंने यहाँ रखा, यहाँ से आर्क लगाई और बीचे बीच से इसको मिला दिया। तो ये क्या है? 90 डिग्री का एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका क्या है? Draw a bisector of 60 and 120 degree. 60 और 120 डिग्री का बाइसेक्टर बनाना है। जैसे कि क्या करो, देखो ध्यान से, ये मैंने लाइन ड्रॉ की, ठीक है, लाइन पे एक पॉइंट ले लिया, यहाँ से मैंने आर्क लगाई, तो इस पॉइंट से आर्क लगाई तो ये 60 डिग्री बन गया, इस पॉइंट से आर्क लगाई तो यहाँ पे ये 120 डिग्री बन गया। तो 60 और 120 डिग्री का हाफ, तो मतलब यहाँ से आर्क लगाओ और फिर एक यहाँ से आर्क लगाओ, इसको मिला दोगे तो ये क्या हो जाएगा, 90 डिग्री का एंगल बन जाएगा, ठीक है। तो ये दो तरीके हैं 90 डिग्री का एंगल बनाने के। तो समझ में आ गया। तो ये आपकी वर्कशीट में कुछ आपको 60 डिग्री का एंगल, 120 डिग्री का एंगल, 30 डिग्री एंगल और 90 डिग्री का एंगल बनाना सिखाया था, ठीक है, ये सिखाया गया है। अब हमें क्या करना है, हमारा होमवर्क क्या है, ये भी नहीं समझ में आई तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी जब मैं आपको ये एंगल्स बनाना सिखाऊंगी ना तो सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी आपको। चलिए अब हमारी वर्कशीट में आज दो क्वेश्चंस गिवन है, फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following angle can be constructed with the help of a ruler and a pair of compasses. इसमें से आपको बताना है कि इन चारों में से, इन चारों में से कौन सा, कौन से कौन से एंगल्स हैं जो हम एक रूलर की हेल्प से बना सकते हैं। जो रूलर मतलब जो स्केल है आपका, रूलर मतलब होता है स्केल और कंपास जो आपका प्रकार होता है। तो आप स्केल और प्रकार की मदद से इन चारों एंगल्स को बना सकते हो कि नहीं, ये आपको बताना है कि कौन सा कौन सा एंगल हम बना सकते हैं स्केल और प्रकार की मदद से। पहला क्वेश्चन तो ये हो गया। दूसरा क्वेश्चन है construct the angle of measure 135 degree with the help of ruler and a pair of compass. दूसरे क्वेश्चन में आपको 135 डिग्री का क्या बनाना है, एंगल बनाना है, किसकी मदद से, स्केल और प्रकार की मदद से। आगे दोनों क्वेश्चन समझ, अब चलो इनकी सॉल्यूशंस पे चलते हैं, आंसर्स पे चलते हैं। तो चलिए,
तो देखिए आपके फर्स्ट क्वेश्चन में, पहले क्वेश्चन में क्या दिया था कि हम इसको प्रकार और स्केल की हेल्प से बना सकते हैं कि नहीं। तो इसको हम कैसे करेंगे, आप देखो जैसे पहला है 35 डिग्री है ना, 35 डिग्री है, इसको स्केल से या प्रकार से बना सकते हैं कि नहीं। तो क्या देखना होगा, आप उसका डबल करके देखो, ठीक है, डबल करके देखो कि उसका जो एंगल है डबल करने के बाद वो एंगल हम बना सकते हैं क्या नहीं, ठीक है। तो जैसे 35 है उसका मैंने डबल कर दिया, 35 मल्टीप्लाई टू कितना हो गया, 70, ठीक है। तो 70 डिग्री का एंगल बना सकती हूँ मैं? नहीं बना सकती ना, क्योंकि मैं 60 डिग्री का बना सकती हूँ, 90 डिग्री उसके बीच में से काट के मैं 30 डिग्री बना सकती हूँ, लेकिन 70 नहीं बना सकती, क्योंकि 60 प्लस 10, 10 डिग्री का तो मैं प्रकार से तो नहीं बना सकती ना, डी से नहीं पूछा गया, स्केल और प्रकार से पूछा गया है, है ना। तो 35 गुना में दो, 35 को 2 से करूंगी तो 70 डिग्री आएगा, तो हम यहाँ लिखेंगे नो, ठीक है। इंग्लिश मीडियम वाले सिर्फ नो लिखेंगे, नहीं नहीं लिखेंगे, ठीक है ना। ये आपको नहीं लिखना, आपको सिर्फ नो लिखना है जो इंग्लिश मीडियम में है, और जो हिंदी मीडियम में है वो सिर्फ नहीं लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद है सेकंड 40 डिग्री, 40 का डबल करो, 40 का डबल करेंगे तो 40 मल्टीप्लाई टू 80 डिग्री, 80 एंगल हम बना सकते हैं प्रकार और स्केल की मदद से, नहीं बना सकते, है ना। 60 डिग्री प्लस में 20, 60 प्लस 20 80 होता है ना, तो नहीं बना सकते हम 20 का, तो 20 का तो नहीं आता हमें बनाना। 60 का आधा करके हम 30 तो बना सकते हैं, लेकिन 20 नहीं बना सकते। तो इसलिए ये भी क्या होगा, ये भी हम प्रकार और स्केल की मदद से नहीं बना सकते, तो लिखेंगे नो, नहीं, ठीक है। तीसरा है 37.5 डिग्री, इसका डबल करेंगे तो आएगा 75 डिग्री, 75 डिग्री इसको बना सकते हैं। देखो 75 को मैं ऐसे लिख सकती हूँ 60 प्लस में 15, है ना। अगर मैं 60 डिग्री का बनाऊं और 60 डिग्री में 15 डिग्री को और ऐड कर दूं तो ये दोनों एंगल्स तो मैं बना सकती हूँ। 60 का तो मैंने सिखाया है अभी बनाना ऊपर वर्कशीट में, 15 का कैसे बनाऊंगी? जो हमने 30 का सीखा है अभी ऊपर पढ़ा था, उस 30 का 60 का आधा करके 30 बनाया था, 30 का फिर से आधा करके हम 15 बना देंगे, है ना। तो 15 का तो बन सकता है लेकिन 10 और 20 का नहीं बन सकता, तो ये वाला एंगल तो बन सकता है, ठीक है। तो हम यहाँ लिखेंगे येस। उसके बाद है चौथा, फोर्थ है आपका 47.5, 47.5 इसका आधा क्या होगा? 47.5 का डबल करो, सॉरी, कितना आएगा? 95 डिग्री आएगा। 95 डिग्री हम बना सकते हैं, 90 प्लस 5, 5 का तो हम एंगल नहीं बना सकते, हम क्या लिखेंगे? नो, नहीं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर वन, जिसमें हमारा फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ चारों पार्ट हमने कर लिए हैं, ठीक है। यहाँ तक कोई डाउट? अब चलिए अब हम करेंगे आपका जो सेकंड क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन में हमें क्या करना था? 135 का एंगल बनाना था। चलो 135 डिग्री का एंगल बनाते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो सेकंड क्वेश्चन है 135 का हम एंगल बनाएंगे। तो सबसे पहले क्या लेंगे, अभी मेरे पास फिलहाल स्केल नहीं है तो मैं डी की हेल्प से यहाँ से एक सीधी लाइन लगाऊंगी, ठीक है। तो चलिए ड्रॉ करते हैं स्ट्रेट लाइन। यहाँ पे हम ड्रॉ करेंगे, ये आपको दिख नहीं रहा है शायद, एक मिनट, अब विजिबल है, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसको एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करूंगी, ये हमने ड्रॉ कर दी। उसके बाद मैं क्या करूंगी, सेंटर लूंगी कहीं पर भी, कितना भी इसको खोल लो, ठीक है। इसको देखो कितना भी खोल लो अपनी मर्जी से, इतना इतना जितना भी आपको रेडियस लेना है इतना मैंने खोल लिया। और मैंने क्या किया, यहाँ पर एक पॉइंट पे, एक आप यहाँ पे कोई भी पॉइंट ले लो इस तरीके से, और मैंने यहाँ पे ड्रॉ की एक आर्क, ठीक है। ये करने के बाद मैंने यहाँ पे इस पॉइंट से देखो, ये वाला जो पॉइंट है यहाँ से मैंने एक लाइन लगाई, आर्क लगाई, ठीक है। फिर इससे जहां पे मैंने अभी अभी आर्क लगाई है उसी पॉइंट से, ध्यान से देखो, इसी पॉइंट से मैंने फिर से यहाँ रखा और मैंने फिर से एक आर्क लगाई, ठीक है। ये दो आर्क मेरी बन गई। अब इसको नाम दे दो यहाँ पे, जैसे ये जो पॉइंट है ये सेंटर है, इसको सी नाम दे दो। ये लाइन हमने ड्रॉ की है एक एम, ठीक है, एक एम लाइन ड्रॉ की है। उसके बाद इस पॉइंट को आप नाम दे दो यहाँ पे, जैसे ये हो गया डी, ठीक है, ये हो गया यहाँ पे जी, इसको मैं नाम दे देती हूँ ई, ठीक है, इसको मैं नाम दे देती हूँ एफ। अब देखो, अब मेरे पास जो दो पॉइंट है यहाँ पे ई और एफ, ई और एफ है, तो मैं इनसे क्या, जितना खुला था पहले उतना ही खोलना है, ये चेंज नहीं करना इसको। देखो पहले जितना खुला था उतना ही लेना है। अब मैं क्या करूंगी, यहाँ से दोनों से एक बार मैंने इस पॉइंट से आर्क लगाई, फिर मैंने जो ये दूसरी आर्क थी ना, फिर मैंने इससे आर्क लगाई, ठीक है। उसके बाद जो ये बीच में बनता है, ये क्या बना मेरा 90 डिग्री का एंगल बन गया यहाँ पे, ठीक है। इस पे मैं डॉटेड लाइन बनाऊंगी क्योंकि हमें तो 135 का बनाना है ना, तो मैं इस पे डॉटेड लाइन बनाऊंगी।
ठीक है? इसको आप यहाँ पे नाम दे दीजिए, कुछ भी ए दे दीजिए जैसे, ठीक है? ए नाम दे दिया मैंने। और जो ये वाला पॉइंट है, इस पॉइंट को इस पॉइंट को ई नाम देना था। कोई नहीं, वो आप नाम ए बी सी डी जो कुछ भी आपको देना वो कर लेना, पहले बनाना सीख लेते हैं हम, ठीक है? तो यहाँ से अब हम क्या करेंगे, अब हम कौन से पॉइंट से करेंगे? अब मेरे पास ये 90 डिग्री का बन गया। तो देखो, ये मैं सिर्फ रफ में करके दिखा रही हूँ, आपको लिखना नहीं है। ये 90 प्लस 45 कितना होता है? 135 डिग्री होता है, है ना, 90 प्लस 45। तो अब मैं क्या करूंगी, 90 का तो बन गया, 45 का और बना दूं इधर, इस तरफ 45 का और बना दूं तो 90 प्लस 45 मेरा 135 बन जाएगा, है ना। तो मैं क्या 45 कैसे बनाऊं, इधर भी 90 डिग्री का है, इधर भी 90 डिग्री का है, है ना, दोनों तरफ है ना 90 डिग्री का। तो मैं इधर बाइसेक्ट कर दूंगी, 90 का आधा कितना होता है 45, 90 का आधा 45 होता है। तो मैं इस इन दोनों का बाइसेक्टर ले लूं, इस लाइन और इस लाइन का, या बीचों बीच बाइसेक्टर कैसे लूं, 90 का लो पहले। तो यहाँ से 90 का लिया मैंने, ठीक है, 90 से इस वाली जो पॉइंट है बीच में, यहाँ से मैं एक आर्क लगाती हूँ, ठीक है, यहाँ से मैंने एक आर्क लगाई। दूसरी आर्क में कहाँ से लगाऊंगी, जो ये पॉइंट है नीचे 180 डिग्री का यहाँ से बन रहा है, यहाँ से आर्क लगाऊंगी। आप देखो यहाँ पे ये कट कर रही हैं। अब ये जो एंगल है इसको आप खींच दो, यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर दो, ठीक है। अब जो ये वाली लाइन है ना, अब जो ये एंगल बना है कौन सा, ये वाला जो एंगल बना है ये, ठीक है, ये एंगल जो है ये कितना है 135 डिग्री, ठीक है, ये एंगल कितना है 135 डिग्री, ठीक है। तो ये हो गया मेरा क्वेश्चन। तो ये हमें सिर्फ 135 डिग्री का एंगल ही बनाना था। इसको आप यहाँ पे नाम दे दीजिए एच, ठीक है ना, एच सी, और इधर भी आप बी नाम देना चाहते हो, कुछ भी नाम देना चाहते हो वो दे सकते हो, ठीक है ना। इसको मैं थोड़ा, अगर आपको लाइट दिख रहा है तो इसको थोड़ा डार्क कर देते हैं, लाइट तो नहीं दिख रहा ना, काफ़ी लाइट हो गया शायद से, बट आप क्वालिटी को इंक्रीज करके देख लेना, ठीक है। तो ये हमारा जो क्वेश्चन है यहाँ पे कंप्लीट होता है। इस पॉइंट को आप नाम दे दीजिए यहाँ पे ई, ई और जी से खींचना है। चलो इसको हम नाम दे देते हैं, कौन से कौन से हो गए, A B C D E F G H हो चुका है। इसको आई नाम दे दीजिए यहाँ से, ठीक है, इस पॉइंट को। तो ये हमारा 135 डिग्री का एंगल बन गया है। अब हमें क्या करना है, अब हमें स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शंस लिखने हैं। तो इंग्लिश मीडियम के जो बच्चे हैं वो लिखेंगे ये स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन में, ठीक है, ये लिखेंगे। आपको दिख रहा होगा सारे स्टेप कितने हैं ये, वन टू थ्री फोर और ये सिक्स स्टेप्स हैं आपके, ठीक है। और एक चीज़ और, यहाँ पे आपको ई की जगह आई कर लेना है, ठीक है, यहाँ पे आई कर लीजिए, क्लियर, सिर्फ इतना सा आप करेक्शन कर लीजिए। तो ये हो गई हमारे जो सारे स्टेप्स हैं, स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन, ठीक है।
हो गया यहाँ पे तो ये हमारे दोनों क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। अब देखिए, फिर भी आपको कहीं पे भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ लेना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये छः के छः स्टेप्स हमने कर लिए हैं। अब हिंदी मीडियम के बच्चे क्या स्टेप्स लिखेंगे, ये वाले स्टेप्स लिखेंगे, ठीक है ना। 135 कोण की रचना बनाने के लिए आप ये स्टेप्स लिखेंगे, ठीक है। ये जो छह स्टेप है, यहाँ पर भी आपको क्या करना है, यहाँ ई की जगह आई कर लीजिए यहाँ पे, ठीक है। अब ठीक है, तो ये सिक्स स्टेप्स आपको करने हैं। आई होप अब आपके दोनों क्वेश्चंस हो चुके हैं, दोनों क्वेश्चंस हमारे कंप्लीट होते हैं। कोई भी डाउट है आपको पूरी वर्कशीट में तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं, और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.